दोस्तों, आप चाहे शहर में रहते हो या गांव में, आपने छोटे बच्चों को बचपन में अक्सर मिट्टी खाते हुए देखा होगा और हो सकता है कि मैंने आपने भी अपने बचपन में मिट्टी खाई हो। अब ऐसा नहीं है कि मिट्टी इतनी स्वादिष्ट होती है जो बच्चे अक्सर उसको खाना पसंद करते हैं। मिट्टी चाहे स्वादिष्ट हो या ना हो, पर बच्चों का मिट्टी खाना बच्चों की सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है, बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है। जो बच्चे मिट्टी बहुत ज़्यादा लगातार खाते हैं वो कुपोषण के शिकार हो जाते हैं, उनका शारीरिक विकास रुक जाता है, पेट से संबंधित समस्याएं उनको बढ़ने लगती हैं, आंतों में दिक्कत होने लगती है, मोशन टाइट हो जाते हैं, पाचन क्रिया ठीक से काम नहीं करती है और लीवर से संबंधित भी समस्याएं उनको होने लगती हैं। तो आखिर कौन सी वो वजह है जिसकी वजह से अक्सर बचपन में बच्चे मिट्टी खाते हैं, और ये जानना किसी भी पेरेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है अपने बच्चे की सेहत को ठीक रखने के लिए। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि बचपन में बच्चे मिट्टी क्यों खाते हैं और कौन से वो घरेलू उपाय हैं जिनका इस्तेमाल करके आप अपने बच्चे को मिट्टी खाने से रोक सकते हैं, और अगर आप Doctor के पास जाते हैं तो कौन सी वो दवाइयां हैं जो अक्सर Doctor के द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती हैं। तो एक बार फिर मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को बिना स्किप करे देखें और हो सके तो इस वीडियो को दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मैं आपका दोस्त नितिन इस वीडियो के माध्यम से एक बार फिर आप सभी लोगों का इस चैनल पर स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, हष्टपुष्ट होंगे। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानकारी लेते हैं डिटेल में। तो दवाई की जानकारी देने से पहले अगर मैं बात करूं कि बचपन में बच्चे मिट्टी क्यों खाते हैं, तो इसकी अलग-अलग वजह हो सकती हैं, पर जो मुख्य वजह जो अक्सर बच्चों में देखने के लिए मिलती है वो होती है कैल्शियम की कमी, आयरन की कमी। अगर बच्चे में कैल्शियम की मात्रा कम रहती है तो अक्सर बचपन में बच्चे मिट्टी खाते हैं। और आपने देखा होगा कि अभी जो बच्चे जन्म ले रहे हैं तो न्यू बॉर्न बेबी को अक्सर Doctor के द्वारा विटामिन डी थ्री का ड्रॉप प्रेस्क्राइब किया जाता है और एक साल तक लगभग बच्चे को पिलाने के लिए सलाह दी जाती है। विटामिन डी थ्री जो बच्चों की हड्डी को मजबूत रखता है और कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाने में मदद करता है, जो बहुत ही उपयोगी दवा होती है। अब वीडियो को देखकर अभी आप मेडिकल स्टोर से इसको खरीदकर बच्चों को पिलाना शुरू मत कीजिएगा, क्योंकि ये दवा है, कोई शरबत नहीं। क्योंकि कोई भी दवाई अगर आप पिलाते हैं उसके फ़ायदे होते हैं तो उसको नुकसान भी होते हैं। तो वीडियो को देखकर आपको किसी भी दवा का सेवन नहीं कराना है, ये बस मैं आपके लिए जानकारी देने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। और अब दोस्तों मैं बात करूँ उन घरेलू चीज़ों के बारे में जिनका सेवन कराकर बच्चे को मिट्टी खाने से रोका जा सकता है। तो एक्सपर्ट बताते हैं कि अगर बच्चे को लौंग का पानी दिया जाए तो बच्चे को मिट्टी खाने से रोका जा सकता है। इसके अलावा अगर बच्चे को शहद और केले का सेवन कराया जाए तो भी बच्चे को मिट्टी खाने से रोका जा सकता है। पर दोस्तों जिस चीज़ के फ़ायदे होते हैं उसके नुकसान भी होते हैं, और वो मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि लौंग की तासीर गर्म होती है, जिसका ज़्यादा सेवन कराने से बच्चे को पेट से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। और क्योंकि केले की तासीर ठंडी होती है तो इसका सेवन कराने से बच्चे को सर्दी जुकाम की समस्या हो सकती है। तो अगर आप इन घरेलू चीज़ों का बच्चे को सेवन कराते हैं तो पहले आप एक्सपर्ट से सलाह लें, उसके बाद ही बच्चे को इनका सेवन कराएं, जिससे कि बच्चे की सेहत पे बुरा प्रभाव ना पड़े। और अब दोस्तों मैं बात करूं उन दवाइयों के बारे में, अगर कोई बच्चा मिट्टी खाता है तो कौन सी वो दवाइयाँ हैं जनरली जो Doctor के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती हैं। हालांकि बच्चे मिट्टी खाते हैं कैल्शियम आयरन की कमी की वजह से, तो Doctor के द्वारा आयरन और कैल्शियम की दवाइयाँ तो प्रिस्क्राइब की ही जाती हैं, पर जो बच्चे मिट्टी खाते हैं उनको पेट से संबंधित भी समस्याएं होने लगती हैं। तो पेट को ठीक रखने के लिए और बच्चे की भूख बढ़ाने के लिए भी दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की जाती हैं।
हालांकि मार्केट में आपको अलग अलग नाम से दवाइयाँ मिल जाती हैं, पर मैं कुछ ऐसे कॉमन नेम की बात करूँ जो Doctor के द्वारा अक्सर दवाइयाँ प्रेस्क्राइब की जाती हैं, तो उनमें कैल्शियम के सिरप की अगर मैं बात करूंगा तो वो मेकालविट सिरप भी हो सकता है, वो जेमकाल पी सिरप भी हो सकता है, वो Calcimax p syrup भी हो सकता है। आयरन की दवाई की अगर मैं बात करूंगा तो वो टोनोफेरन नाम की दवाई भी हो सकती है या कोई अलग दवा भी हो सकती है। और पेट से संबंधित दवाई की अगर मैं बात करूँगा तो उसमें एप्टिवेट जैसी दवाइयों का अक्सर Doctor प्रेस्क्राइब करते हैं, जिसमें टोनोफेरान, एप्टिवेट और Calcimax p की दवाई के बारे में पहले ही डिटेल वीडियो अपलोड कर चुका हूं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप उन वीडियोस को अगर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ उन लिंक पर क्लिक करके वीडियो को देखें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। साथ ही साथ एक दवा और भी है जिसको अक्सर Doctor प्रेस्क्राइब करते हैं, जिसका नाम है ऑस्टोकैल्शियम, जिसको जीएसके कंपनी के द्वारा प्रमोट किया जाता है। ओटीसी ब्रांड की तरह आपको मार्केट में मिल जाएगा, मोस्टली मेडिकल स्टोर पर आपको ईजिली मिल जाता है। उसके रिलेटेड भी मैं वीडियो चैनल पर अपलोड कर चुका हूं, उसका लिंक भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। उस वीडियो को देखें और दोस्तों के साथ शेयर करें। ये दवाइयाँ आपके बच्चों की सेहत के लिए काफ़ी उपयोगी हो सकती हैं, मगर किसी भी दवा का सेवन कराने से पहले सबसे पहले आप अपने Doctor से ज़रूर सलाह लेंगे। जानकारी सही लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।